आपास उठाएंगे आपास उठाएंगे बेजेते इंसान जो हो गई वो हैवान है और तुछुटा मत कर देगा इंसाफ तो दिल वाएंगे ते भाई अभी जिन्दा है आपास उठाएंगे एक बच्ची थी मासूम से ना हिंदू थी ना मुस्लिम थी पर बेटी थी किसी की मा की लाडली और बाप का सहारा भी थी पर कुदरत रोई होगी देखके जब लिपट आई होगी वो कफन में और लिटाया होगा उसको कबर में कितनी हिम्मत से उठाया होगा जनाजा उस बाप ने जिसने खिलाया तो उसको अपने हाथ में मा की चीखे भी निकली होगी बेकाबू होके वो भी लिपटी होगी उस बेटी से जो अब लाश थी जो कल तक उसकी गोद में सोई थी आज वो हमेशा के लिए खामोश थी बच्ची चीड़ दी गई मंदिर में और वो भी तुम खबरों में पढ़ते हो वो कौन सी पुकार है दोस्त जो तुम सुनते हो पर अफसोस पर अफसोस के इस मुद्दे को भी तुम सियासी बना रहे हो असीफा को मुसल्मान बोलके दरिंदों को तुम हिंदू बता रहे हो अरे मजभी जंडों के पीछे देश को बाट में वालो बाज आ जाओ जो आज एक बेटी पे गुजरा है कल तुम्हारे साथ ना गुजरे चलो साथ आ जाओ और ये अब असीफा की बात नहीं बलके देश की इज़त की बात है जो बच्चियां अभी कोक में हैं ये उनके कल की बात है और अगर मेरे दर्द को समझ पा रहे हो तो इसको फेला देना हिंदूस्तान की बच्चियों की इज़त लूटी जा रही है उनको इंसाफ दिला देना उनको इंसाफ दिला देना पेश की स्दत खत्रे में है दरिंदे साले रस्ते में है शिकारी साले शिकार करेंगे नोच के उसको साफ करेंगे फिर केंडल मार्ग प्योरा और अकबार बजार करन करेंगे पिर मौसम मतलेगा, सब ठंडे पढ़ जाएंगे जो भार निकले थे बजारों में, वो कामों में लग जाएंगे दरेंदे फिर बज जाएंगे, गंद की भिलाएंगे भोदी जी सुनते हो, जार आली बातें सुनते हो सन पंद्रा की बात है, सोर्धार में रेते पेथी बचाओ, पेथी बढ़ाओ, आप स्टेज पर चिलारे थे, आप क्यू शान है आप हमारा साथ दे, कृप्या करके उस बच्ची को इन साख दे तेरे भाई जिन्दा है, शर्मिन्दा है, तिन साफ दिलाएंगे, आवाज उठाएंगे भाई उसे पर चाँने क्या को इने साफ देरे बच्ची करके एका बाँने है झाल झाल